तो यार अगर आप कोई हैवी सॉफ्टर पे काम करते हो आज तक के कोई भी हैवी सॉफ्टर पे काम करते हो ये वीडियो इस पैशली आपके लिए होने वाली है वीडियो को पूरा देखना स्केपड मत करना स्टार्ट करते हैं वीडियो लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से प आपका बज़ेट नाइडी ताउसे लेके वान लेक टैन ताउसल तक हो जाता है इस प्राइज रेंज में मैंने रखे हैं दो लेप्टप यह दोनु लेप्टप असूस की और से आते हैं करने हैं कोई हैवी सॉफ्टप यूज करना है आपके लिए पॉफल की डिल हो सकता है अगर आप एज़ा क्रेटर काम करना चाहते हो आप इन दोनों लेप्टप में से जो भी आपके बज़ेड़े में सेट बैड़ता जा जो भी आपको सही लगता है आप उस लेप्टप के और चले जाना अभी बात करते हैं में स्पेसिफिकेशन की मैं आपको डीपली बता देता हूँ तो सबसे पहले बात करते हैं Asus Rock Certix G15 की तो डिस्प्ले की बात करूँ आपको 15.6 फूल ह्ट प्लस डिस्प्ले मिल जाती जो की आई प्लस लेवल डिस्प्ले है जो की 144 रिफ्रेश्ट के साथ आती है अपर सावसर की बात करूँ इसमें आपको i7 भी मिल जागा 10th generation के सास i5 भी देखने को मिल जागा ठीक है i5 का price थोड़ा सा कम होगा i7 जो है वो आपको 90,000 के budget में मिल जागा storage की बातों को 16 GB RAM वीरेट जो है वो आपको मिल जागा 90,000 के budget में प्लस आपको 5.12 GB SSD देखने को मिल जाती ग्राफिक कार की ब इसका price आपको 90,000 से लेकि 95,000 के budget में जो मैं specification बतारूं आपको 90,000 से लेकि 95,000 के budget में देखने को मिल जाएंगे तो मैंने आपको बता दिया अभी आगे बात करते हैं आपको 14 इंच फ्लस दिप्लस दिस्प्ले मिल जाती जो की IPS एंटी के लिए डिस्प्ले परसासर की बात करूं आपको 8GB RAM भी मिल जागी 16GB RAM भी मिल जागी expandable आप कर सकते हो प्लस आपको 1TB SSD देखने को मिल जागी graphic card की बात करूं आपको GTX graphic card भी मिल जागा RTX भी मिल जागा जतना पे करोगे सारी उसके according आपको specification मिलते जाएंगे उप्रेनी जिस्प्लें की बात करूं आपको वि देख लिए ना price increase decrease होता जाएगा तो यार main specification मैंने आपको दोनों ही laptops के बता दिए अगर देखा जाए लुकवाइस देखा जाए तो यार असूज रॉकवाइस ज्यादा आपको अच्छा मिल जाता है प्लस उसके back side में आपको lighting system देखने को मिल जाता है जो कि आप programming करना है school में चाहिए university में चाहिए office के लिए चाहिए gaming करना चाहिए तो लाप्स्ट्रीम करना जाता है अप सबी के लिए ये दोनों laptop perfect deal हो सकते हैं दोनों की display quality बहुत अगरी मिल जाते हैं अब यह आगे बात करते हैं अगर आपका budget वान लाग चान थाउजन से लेके अगर पोइचिक को एंड फोटो एटिंग कर सको एंड दो लेक्टव रखे हैं अगर आपने अज आप प्रो काम करना आप प्रोफेशनल काम करना आपने आपने architecture की study करते हो, programming करते हो अज आप करेंगर आपके लिए सबसे पहले बात करते हैं अगर आपने gaming भी करनी है वीडियो वीडियोस उगरा करते हो उस पे भी काम करना चाहते हो आप के लिए सबसे पहले बता देता है तो दो laptop की बात कर ले नगाओ तो सबसे पहले बात करते है नमबर टू पर रखा है इस सरफ डेटर को अगर इस laptop की बात करूँ तो यह gaming के लिए पोफेल्ट है अगर आपने कोई भी हैवी यूज करना है आज तक का आप नॉर्मली इजली कर सकते हो एंड नमबर वान की बात करूँ नमबर वान पर रखा है असूस टफ गेमिंग ए 15 इस पर भी अगर आपने gaming करने है हाई ग्राफिक पर gaming करने है प्लस बहिं अगर आपने gamingsın करने है उसके बाद अगर आपने वीलड करने है फूट ओटॉट करने है ऑस डिशा करना चाते है जा कुई हैवी शक्त वेयूmit हो सकते हो आपके लिए यह दोरु आप स्परेक्ट, Г develle Haft Tay प्लस दिस्प्ले मिल जाती जो की 144 रिफ्रेश एट के साथ आती है पर सासर की बात करूं आपको i7 10th generation के साथ मिलता है storage की बात हों को 16GB RAM मिल जाती expandable आपको प्लस आपको 1TB HDD देखने को मिलती प्लस 256GB आपको SSD देखने को मिल जाती ग्राफिक कार्ड की बात करूं आपको नवीडिया जीफो आटेक्स 20606GB मिल जाता हो प्रेनी सिस्टें की बात करूं आपको Windows 10 मिल जाती है 144 रिफ्रेश रिडर के साथ आती है जो की आई पैस लावल पैनल डिस्प्ले प्रोसेसर की बात हों को AMD राजन 7 देखने को मिलता है storage की बात हों को 16GB RAM मिल जाती है expandable आपको 1TB HDD देखने को मिल जाती प्लस आपको 256GB SSD देखने को मिल जाती ग्राफिक कार की बात को आपको न्वीडिया जीफू RTX 20606GB मिल जाएगा operating system की बात को रिविंटो 10 मिल जाते बैंटरी लाइफ की बात करूं दिवाली फैस्टिवल में ये लैक्टप आपको 92,000 के बज़र में मिलता था लेकिन अभी इसका प्राइस जादा हो गया आपको म YouTube पर भी काम करते हैं को वैबसाइट विगारा भी चलाते हैं तो आपके लिए यह लैपटाप परफेक्ट डील हो जब भी हैं अभी बात करते हैं अगर आपने ऐदा प्रो काम करना आपके लिए मैं लैपटाप बताने लगाँ सीवी बात करते हैं नमबर तू की नमबर तो आज आप professional काम करना चाहते हो यह laptop भी आपके लिए perfect deal हो सकता आप long time पिर रख सकते हो और आपको बहुत पसंद आने वाला है तो अभी इसके main specification की बात कर लेता है display की बातों को 14 inch full HD plus display मिल जाती है जो की IPS level display है सेकेंड डिस्प्ले की बात करूं आपको 12.6 inch की full HD plus display मिल जाती है जो की IPS level display जो की touch screen देखने को मिलेगी processor की बात करूं आपको i7 10th generation के साथ मिलता है storage की बातों को 16 GB RAM मिल जाती है प्लस आपको 1 TB SSD देखने को मिल जाती graphic card की बात करूं मैं सबसे पहले आपको बताना जाता हूं आपको नवीडिया जीफो MX250 भी मिल जाएगा 4 GB graphic card भी मिल जाएगा 6 GB graphic card भी मिल जाएगा अगर मैं इस laptop की बात करूं इसका प्राइज आपको 3 लाख के बज़र तक जाएगा तो graphic card आपको तगड़ा देखने को मिल जाएगा 4 GB मिल जाएगा 6 GB मिल जाएगा जितना पर करोगे उसके according specification increase होते जाएगा अभी number one की बात करते है number one पर यार मैंने रखी है HP Spectre X360 अगर इस laptop की की बात करूं बहुत professionals के पास जब बहुत international creators के पास आपको ये laptop देख्टी को मिल जाता अगर आपने कोई भी software पर काम करना है उसके बाद अगर आपने office के रिलेटर काम करना है ये laptop आपके लिए perfect deal हो जबता आपको 4K display मिल जाएगा जो की touch screen है इसके main specification की बात कर लेते हैं तो यह display की बात हों को 15.6 4K touchscreen मिल जाते हैं जो की HP pen के साथ आजी है जिसके साथ आप यूज़ कर सो को कि processor की बात करूं आपको i7 10th generation के साथ मिलता storage की बात हों को 16GB RAM मिल जाते प्लस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाते की graphic card की बात करूं आपको GTX 1660 Ti4 GB मिल जाता है प्रेणी system की बात करूं आपको Windows 10 मिल जाते है जो काम करते हैं जब प्रफेशनल काम करते हो कहीं पर अपने laptop को लेकर जाओगे वो लोग को बहुत सही होने वाली है मैं सच बोलूगा जितने भी मैं आपको laptop बताऊंगा वो पूरे अगर मैं बात करूं आपको इतना बोलना चाहता हूं अगर आपने दोनों में से जो भी लेनी है आप लेजगते हो बस आपने 16 GB RAM कि और जाना उसके नीचे आपने नहीं जाना 8 GB के और मत जाना इन फ्यूचर आपको मतलब चेंज करनी पर जागे कोई उसका प्रॉफिट आ जाते हो आपका एक पैसा भी खराब नहीं होने वाला जो कि आपके लिए पोफ्लेक्ट हो जाती है उसके बाद हम बात करें अगर आप 32 GB के और जाना चाहते हो आप जा सकते हो जितना पेकर हो कि उसके आपको स्पैसिफिकीशन मिल जाते हैं प्लस मैं आपको इतना बता दे कियाना चाहता हुँ जो अपल MacBook Pro बनी ही के लिए वीडियो एटिंग और कि द्रखन करने है अब के बाद अगर आप engineering student हो यार आप सभी के लिए apple macbook perfect choice हो सकते है तो यार अभी मेरी वीडियो यही पर हो जाती है खत्म तो यार अभी मैंने आपको इतने laptop बता दिया start किया था हमने 90 दाउस से खत्म किया हमने 20000 के बज़र तक है तो I hope अब आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी याश्री आप एक्स्ट वीडियो मेन वीडिकर साथ, थेंक यू